नमस्कार, मैं हूं प्रिया, आपका स्वागत है Bihari news में। चले जानते हैं बिहार की अब तक की बड़ी खबरों को। BPSSC ने जारी किया परीक्षा कैलेंडर। बिहार पुलिस अवर सेवा आयोग द्वारा परीक्षा का कैलेंडर जारी कर लिया गया है, जिसके परिणाम स्वरूप परीक्षा कैलेंडर के मुताबिक उनतीस नवंबर से सत्रह जनवरी दो हज़ार इक्कीस के बीच परीक्षाओं की तारीख घोषित की गई है, जिसमें बताया गया है कि Bihar police sub inspector, sergeant assistant superintendent of jail, साथ ही assistant superintendent of jail ex serviceman के मुख्य परीक्षा उनतीस नवंबर यानी कि रविवार को आयोजित की जाएगी। इस परीक्षा के लिए बिहार के नौ जिलों में परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं, जिसमें पचास हजार से अधिक परीक्षार्थी भाग लेने वाले हैं। गौरतलब है कि कोरोना की वजह से दरोगा भर्ती परीक्षा को दो दो बार आगे बढ़ाया जा चुका है। वहीं Bihar police SI enforcement, SI steno, ASI, range officer पदों पर भर्ती के लिए होने वाली परीक्षाएं उनतीस नवंबर से सत्रह जनवरी दो हज़ार इक्कीस के बीच आयोजित करवाई जाएगी, जो कि W W W dot B P S S C dot B I H dot N I C dot I N पर जाकर भर्ती परीक्षाओं की जानकारी आप ले सकते हैं। वोट मांगने का दिखा अनोखा अंदाज। वोटरों को लुभाने के लिए सभी नेता अलग अलग अंदाज में नजर आ रहे हैं। कोई कभी साइकिल पर सवार हो जाता है तो कोई भैंस पर बैठकर प्रचार करते हुए देखा जाता है। वहीं नेता प्रतिपक्ष TejashwiYadav के बड़े भाई तेज प्रताप यादव भी कई बार अपने अनोखे अंदाज में वोट मांगते नजर आ चुके हैं। इसी क्रम में प्रत्याशियों का अनोखा अंदाज एक बार फिर से देखने को मिला। Patna के दीघा विधानसभा क्षेत्र से चुनावी मैदान में उतरे भारतीय पार्टी लोकतांत्रिक के प्रत्याशी गुड्डू बाबा के वोट मांगने का अंदाज इन दिनों चर्चा में रहा। इनके साथ कलाकारों की पूरी मंडली हारमोनियम बांसुरी के साथ गीत प्रचार करते हुए नजर आए। गुड्डू बाबा जिस गली मोहल्ले में जा रहे थे वहां गीत संगीत से ही वोटर्स बाहर निकल जाते और इनसे मुखातिब होते। इसके साथ ही ये हाथ जोड़कर सभी वोट मांग रहे हैं और गुड्डू बाबा जाने माने सामाजिक कार्यकर्ता हैं जो भ्रष्टाचार के खिलाफ सैकड़ों पीआईएल कर चुके हैं। AIIMSDelhi दे रहा है नौकरी का सुनहरा अवसर। अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान में कई पदों पर नियुक्ति के लिए आवेदन आमंत्रित किए जा चुके हैं। यह भर्तियां वेटनरी अधिकारी, senior chemist, welfare officer, dietitian, receptionist, store keeper सहित कई पोस्ट पर होने जा रही है। योग्य उम्मीदवार आवेदन भर सकते हैं। इच्छुक उम्मीदवारों से एम्स की आधिकारिक वेबसाइट W W W dot AIIMS exams dot O R G पर जाकर आवेदन भरने की मांग की गई है। हालांकि ध्यान रहे कि रजिस्ट्रेशन करते वक्त किसी भी प्रकार की गलती होने पर आवेदन पत्र रद्द कर दिए जाएंगे। रजिस्ट्रेशन करने के पश्चात आवेदन पत्र का एक प्रिंट आउट आगे की प्रक्रिया के लिए संभाल कर रखने की नसीहत दी गई है। आपको बता दें कि इन पदों के लिए आवेदन की प्रक्रिया इक्कीस अक्टूबर दो हज़ार बीस से शुरू हो चुकी है। रजिस्ट्रेशन करने से पहले कैंडिडेट्स आधिकारिक पोर्टल पर जाकर सारी जानकारी ले सकते हैं। वहीं सभी अभ्यर्थियों से उन्नीस नवंबर दो हज़ार बीस से पहले आवेदन भरने की मांग की गई है। बिहार चुनाव पर आयोग की है पैनी नजर। बिहार विधानसभा चुनाव को लेकर आयोग की तैयारी पूरी हो चुकी है। मतदाताओं को जागरूक करने के लिए खास कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं। कोरोना के माहौल में हो रहे चुनाव के लिए शत प्रतिशत वोटिंग सुनिश्चित की जा रही है। कोरोना के माहौल में वोटिंग के मुकम्मल व्यवस्था की गई है। खास बात यह है कि आयोग चुनाव में आदर्श आचार संहिता के पालन पर पैनी नजर रख रहा है। चुनाव के दौरान लागू किए गए आदर्श आचार संहिता के लिए आयोग ने बड़े पैमाने पर कदम भी उठाया है। आयोग ने स्वच्छ निष्पक्ष चुनाव की तैयारी पर खासा जोर दिया है। डिजिटल माहौल में हो रहे विधानसभा चुनाव के लिए आयोग ने मतदाताओं के लिए खास इंतजाम भी किया है। मतदाताओं के लिए स्टेट कॉल सेंटर की स्थापना भी की गई है, जिसके परिणाम स्वरूप अब कोई भी मतदाता एक आठ शून्य शून्य तीन चार पांच एक नौ पांच शून्य पर कॉल कर जरूरी जानकारी हासिल कर सकते हैं। आयोग ने यह भी साफ कर दिया है कि आचार संहिता का उल्लंघन हर किसी पर भारी पड़ेगा। तीसरे चरण की अठहत्तर सीटों के लिए इकतालीस उम्मीदवारों ने वापस लिया नामांकन। बिहार विधानसभा चुनाव के तीसरे चरण के अठहत्तर सीटों के लिए होने वाले चुनाव में कुल बारह सौ आठ उम्मीदवार मैदान में रह गए हैं। तीसरे चरण में इकतालीस उम्मीदवारों ने नाम वापस ले लिया है। तीसरे चरण के लिए एक हजार चार सौ ग्यारह उम्मीदवारों ने नामांकन दाखिल किए थे, जिनमें से एक सौ बासठ विभिन्न कारणों से आयोग ने रद्द कर दिए। जांच के दौरान बारह सौ उनचास नामांकन वैध पाए गए हैं। बिहार चुनाव तीन चरणों में आयोजित होने वाले हैं। पहला चरण इकहत्तर सीटों के लिए और दूसरे चरण में चौरानवे विधानसभा क्षेत्रों में चुनाव का आयोजन करवाया जाएगा। पहले चरण में सोलह जिले के इकहत्तर विधानसभा में कुल मिलाकर दो सौ छियासठ उम्मीदवार मैदान में हैं। दूसरे चरण में सत्रह जिलों के चौरानवे सीटों पर चुनाव का आयोजन करवाया जाएगा, जिसके दौरान कुल मिलाकर चौदह सौ चौसठ उम्मीदवार चुनावी मैदान में है। तीसरे चरण के साथ ही वाल्मीकिनगर संसदीय उपचुनाव का आयोजन भी करवाया जाएगा। उपचुनाव के लिए सात उम्मीदवारों ने नामांकन पत्र दाखिल कर दिया है। मंत्री जी की हुई भारी फजीहत। बिहार विधानसभा चुनाव को लेकर सभी प्रत्याशी पूरे दमखम में चुनावी मैदान में नजर आ रहे हैं। पहले चरण का चुनाव अट्ठाईस तारीख को होने वाला है। इन सब के बीच इस बार पब्लिक उन नेता को खूब खरी खोटी सुना रही है जो वोट लेने आते हैं, लेकिन क्षेत्र में कोई काम नहीं करते हैं। अब तक दर्जनों विधायक के विरोध की खबर भी आ चुकी है। इस बार बिहार सरकार के मंत्री और भाजपा कैंडिडेट प्रमोद कुमार पब्लिक के फेरे में फंस गए हैं। वह लगातार तीन बार से मोतिहारी विधानसभा क्षेत्र में चुनावी मैदान में है, लेकिन इस बार उन्हें भारी आक्रोश का सामना करना पड़ा। मिली जानकारी के अनुसार यह आरोप लगाया है लोगों ने कि प्रमोद कुमार बहलाकर वोट तो ले लेते हैं, मगर हम लोगों के इलाके में झांकी मारने नहीं आते। मोतिहारी के भाजपा मंत्री प्रमोद कुमार जब क्षेत्र के लोगों से मिलने पहुंचे तो स्थानीय लोगों ने उन्हें घेर लिया। लोगों का गुस्सा प्रमोद कुमार देखकर वहां से निकलने के मूड में थे, लेकिन युवकों ने उन्हें घेर लिया और जबरन सड़क को दिखाने लगे, जहां सिर्फ कीचड़ ही कीचड़ था। Patna पहुंचे Shatrughan Sinha ने TejashwiYadav को बताया मुख्यमंत्री। कांग्रेस नेता Shatrughan Sinha अपने बेटे लव सिन्हा के लिए प्रचार प्रसार करने Patna पहुंच चुके हैं। वहीं Patna airport पर पत्रकारों से उन्होंने कहा कि इस बार माहौल गर्म है और बिहार की राजनीति में बड़ा फेरबदल होने वाला है। उन्होंने कहा कि राजनीतिक शिखर पर है, इसके साथ ही बदलाव दिख रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के अपने वादे एक तरफ है, लेकिन उनको समर्थन नहीं मिल रहा है। लोग तारीफ भी नहीं कर रहे हैं। बिहार में आकर उनको बेरोजगारी, गरीबी, किसानों और मजदूरों की बात करनी चाहिए, पर प्रधानमंत्री मोदी बिहार में कुछ नहीं कर पा रहे हैं। Shatrughan Sinha ने कहा कि TejashwiYadav करने के लिए तो मजबूत है, बिहार का भविष्य है तेजस्वी। विरासत में अच्छी सीख, समझ और ट्रेनिंग मिली है उन्हें। युवा शक्ति की बेकरारी देख रहा TejashwiYadav के नेतृत्व के लिए TejashwiYadav ही नहीं, तेज प्रताप यादव भी काबिल है। चुन चुनकर बागी विधायकों पर सख्ती दिखा रही है भाजपा। दो हज़ार बीस का चुनाव अब बस कुछ ही दिनों में शुरू होने वाला है। वहीं चुनाव में टिकट पाने वालों की होड़ भी देखने को मिल रही है। जिन लोगों को टिकट नहीं मिला उनका बागी तेवर भी साफ तौर पर देखने को मिला।
ऐसे बागी नेताओं की संख्या दिन प्रतिदिन लगातार बढ़ती देखी गई है, जिसके बाद हर दल ने बागी नेताओं के खिलाफ कदम उठाना शुरू कर दिया है। इसी क्रम में भाजपा ने भी अपने बागी नेताओं के खिलाफ सख्ती दिखाई है। मिली जानकारी के अनुसार भाजपा ने बागी नेताओं की संख्या अड़तीस तक पहुंच गई है। वहीं आज फिर भाजपा ने पार्टी के आठ बागी नेताओं पर सख्ती दिखाई है। इन सभी को पार्टी विरोधी गतिविधियों में शामिल होने के लिए छह साल के लिए निष्कासित कर दिया गया है। इन नेताओं में रक्सौल के विधायक अजय सिंह और बघा के विधायक राघव शरण पांडे का नाम शामिल है। इन सभी के अलावा एक पूर्व सांसद और चार पूर्व विधायक को भी सूची में शामिल किया गया है। नेता प्रतिपक्ष TejashwiYadav को मंच से कूद कर जाना पड़ा हेलीकॉप्टर के पास। बीते दिन अथमलगोला प्रखंड के एक मैदान पर आयोजित की गई जनसभा में TejashwiYadav मंच से कूदकर हेलीकॉप्टर की तरफ जाते दिखे। मंच पर पहुंचते TejashwiYadav ने अपने हाथों पर सैनिटाइजर लिया, साथ ही साथ माइक पकड़कर उन्होंने कहा कि पांच मिनट का समय है, लेट हो गया हूं, इसलिए जल्दी बोल रहा हूं। TejashwiYadav ने अपने संबोधन के दौरान शिक्षकों के नियोजन, बेरोजगारी और युवकों को दस लाख रोजगार देने की बात कही है। साथ ही लोगों से नीतीश सरकार को हटाते हुए परिवर्तन लाने की भी अपील की है। इस दौरान TejashwiYadav का अनोखा अंदाज देखने को मिला। जब TejashwiYadav को यह पता लगा कि वो लेट हो गए हैं, इसलिए उन्होंने जल्दी जल्दी में उम्मीदवारों के लिए वोट मांगते हुए उन्हें माला पहनाई। इसके साथ ही TejashwiYadav ने मंच से नीचे खड़े पुलिस वालों को थोड़ा पीछे हटने को कहा। वहां मौजूदा सभी लोगों को लगा कि TejashwiYadav कुछ और करने वाले हैं, मगर देखते ही देखते TejashwiYadav मंच से नीचे कूद पड़े, पर मौजूदा सभी लोग उनके पीछे पीछे कूदने लगे। कुछ मिनट पहले तक तेजस्वी के साथ खड़े उम्मीदवार भी कूद पड़े। हालांकि जब तक लोगों को कुछ समझ आता, TejashwiYadav अपने हेलीकॉप्टर के पास पहुंच चुके थे। जाप प्रमुख पप्पू यादव ने नीतीश और तेजस्वी पर साधा निशाना। बिहार में चुनाव के समय तनाव काफी ज्यादा देखने को मिलता है। इसी को लेकर पप्पू यादव ने विपक्ष के खिलाफ अपनी प्रतिक्रिया जाहिर की है। उन्होंने कहा कि जब आप माफियाओं को टिकट दीजिएगा तो किसी न किसी की जान तो जाएगी ही। आप पैसा लेकर टिकट दे रहे हैं तो आप क्या उम्मीद करेंगे कि रोपिएगा बबूल और खाइएगा खजूर। यह मान चुके हैं कि जब तक जाति के दागियों को टिकट नहीं देंगे चुनाव नहीं जीतेंगे। जनता इस बार तय करेगी कि सरकार किसकी बनेगी। वहीं TejashwiYadav पर निशाना साधते हुए उन्होंने कहा कि अस्सी प्रतिशत दागियों को टिकट क्यों दिया, पंद्रह साल से पहले जो आदमी पका दिया है अब वो क्या पकने की बात क्यों करता है। इस दौरान उन्होंने सुशील मोदी पर भी निशाना साधा और कहा कि सुशील मोदी लॉस में है और जो आदमी बाढ़ में हाफ पैंट पहनकर अपनी पत्नी के साथ भाग गया उससे क्या उम्मीद कर सकते हैं। मन की बात में बोले प्रधानमंत्री। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज सत्तरवीं बार अपने मन की बात रेडियो कार्यक्रम को संबोधित किया। उन्होंने कहा कि आज विजयदशमी यानी दशहरे का पर्व है। इस पावन अवसर पर आप सभी को ढेरों शुभकामनाएं। दशहरे का यह पर्व असत्य पर सत्य की जीत का पर्व है, लेकिन साथ ही यह एक तरह के संकटों पर धैर्य की जीत का पर्व भी है। जब हम तय जब हम त्योहार की बात करते हैं, तैयारी करते हैं, तो सबसे पहले मन में यही आता है कि बाजार कब जाना है। इस बार जब आप खरीदारी करने जाए तो वोकल फॉर लोकल का अपना संकल्प अवश्य याद रखें। बाजार में सामान खरीदते समय हमें स्थानीय उत्पादों को प्राथमिकता देनी है। उन्होंने कहा कि वीर बेटे बेटियों के सम्मान में हमें दीप प्रज्वलित जरूर करना चाहिए। ऐसे मौके पर हमें अपने उन जाबाज सैनिकों को भी सैनिकों को याद रखना चाहिए जो त्योहारों पर सीमाओं पर डटे हैं, भारत माता की सेवा और सुरक्षा कर रहे हैं। हमें उनको याद करने और अपने त्योहार बनाने में हमें उनकी याद में घर में एक दिया भारत माता के इन वीर बेटे बेटियों के सम्मान में भी जलाना चाहिए। खादी के पॉपुलर थीम बढ़ रही है, साथ ही दुनिया में कई जगह खादी भी बनाई जा रही है। कुछ दिनों बाद सरदार वल्लभ भाई पटेल की जयंती भी है, जिस दिन हम राष्ट्रीय एकता दिवस के तौर पर मनाएंगे।
दिन का पहला मुकाबला चेन्नई सुपर किंग्स और बैंगलोर।